हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे सेंसिटिव इशू पर जिसके बारे में सुनकर हर भारतीय का खून खौल उठता है। आज हम बात करेंगे कश्मीरी पंडितों के बारे में, जिन्हें एक बार फिर से kashmir में बड़ी ही बेरहमी से मारा जा रहा है। क्या है हाइब्रिड टेररिस्ट, जिन्हें pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई द्वारा ट्रेन किया जा रहा है, और kashmir में हो रहे Kashmiri Pandit टारगेट किलिंग से pakistan का क्या कनेक्शन है, ये सब आज हम इस वीडियो में डिटेल में समझने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं।
kashmir के कुलगाम जिले में आतंकवादियों ने एक स्कूल में घुसकर महिला टीचर रजनी बाला को मौत के घाट उतार दिया है।
Massive overnight protests and protests this morning in various parts of Jammu and Kashmir after terrorists killed a Kashmiri Pandit in a crowded government office in the Budgam district of Jammu and Kashmir yesterday.
Kashmir में अभी तक 17 इनोसेंट लोगों को आतंकवादियों द्वारा मारा जा चुका है। इसी वजह से लार्ज नंबर ऑफ indians या कहें Kashmiri Pandit kashmir छोड़कर वहां से जाने के लिए मजबूर कर दिए गए हैं, क्योंकि kashmir में एक पर्टिकुलर धर्म मतलब हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है। और अगर इंडियन इंटेलिजेंस की बात करें तो उनके द्वारा जो रिपोर्ट इन हमलों के बारे में पेश की गई है, उससे पता चलता है कि kashmir में भारतीयों के ऊपर हो रहे हमलों के पीछे साफ तौर पर pakistan का हाथ है। रिपोर्ट में एक और खास बात नोटिस करने वाली ये है कि जैसे pakistan ने 1980 से 1990 के बीच kashmir में oprationtupak चलाया था, जिसमें कश्मीरी पंडितों को बेरहमी से मारा गया था और उन्हें kashmir छोड़ने के लिए भी मजबूर किया गया था, ठीक उसी तरह इसी साल 2022 में pakistan ने kashmir में एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम opration red wave है। और जिस तरह से जनवरी से लेके अभी तक कश्मीरी पंडितों को मारा जा रहा है, उन्हें वहां से निकाला जा रहा है, ये सब kashmir में हुए कश्मीरी पंडितों के जेनोसाइड को याद करने जैसा ही है, जो 14 सितंबर 1989 को उस वक्त शुरू हुआ था जब सबसे पहले Kashmiri Pandit लीडर टिकलाल को श्रीनगर के चिंकारा में गोली मारी गई थी। कश्मीरी पंडितों के साथ तब भी ऐसा ही हुआ था और अब फिर से ऐसा ही हो रहा है, ताकि एक बार फिर से kashmir में हिंदुओं के लिए डर का माहौल बनाया जा सके। एक्चुअली वो Kashmiri Pandit जो 1990 में आईएसआई की हिट लिस्ट में थे, लेकिन जैसे ही हिंदुओं पर अटैक हुआ तो उन्होंने kashmir छोड़ दिया। लेकिन जैसे ही वो दोबारा kashmir में रहने आए तो उन्हें इतने सालों बाद भी इसी साल आतंकवादियों द्वारा मारा गया, क्योंकि वो 1990 से ही आतंकवादियों के हिट लिस्ट में थे। जैसे इसी साल 12 मई को राहुल भट्ट को मारा गया और जाने माने बिजनेसमैन माखन लाल बिंद्रू को भी मारा गया। ये दोनों ही Kashmiri Pandit थे जो 1990 में आईएसआई की हिट लिस्ट में थे। ये तो हम सभी जानते हैं कि मूवी kashmir files, जिसमें कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्याचार के बारे में दिखाया गया था, और इस मूवी को देखने के बाद लोगों का रिएक्शन भी काफी दुखी कर देने वाला था। थिएटर में बैठे लगभग सभी लोग कश्मीरी पंडितों के लिए प्रार्थना भी करते देखे गए।
जिसके बाद भारत के अलग-अलग हिस्सों से लोगों ने kashmir में हुए कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार के लिए आवाज़ भी उठाई। कई एक्सपर्ट्स का ये मानना था कि इस फिल्म के बाद आतंकवादी संगठन भी ये जान चुके थे कि अगर अब फिर से कश्मीरी पंडितों को मारा जाएगा तो इसका सीधा असर भारत के लोगों पर भी पड़ेगा। मूवी रिलीज होने के बाद kashmir में टारगेट किलिंग और तेजी से बढ़ गई है। kashmir में पिछले कुछ महीनों में आतंकवादियों द्वारा Kashmiri Pandit, बाहर से आए मजदूर और ऑफ ड्यूटी पुलिस वालों को भी टारगेट किया गया। अब तक इनोसेंट लोगों को मारा जा चुका है।
उन्नीस।
इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी के अनुसार pakistan kashmir में हाइब्रिड टेररिस्ट को opration red wave में यूज कर रहा है ताकि उनके द्वारा कश्मीरी पंडितों को टारगेट कर मरवाया जा सके, और इसीलिए kashmir में वो हाइब्रिड टेररिस्ट का इस्तेमाल कर रहा है जिनका कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होता, ताकि बाद में pakistan में बैठे इन हमलों के मास्टरमाइंड आराम से खुद को ये कहकर बचा सकते हैं कि ये इंडिया का अंदरूनी मामला है। हाइब्रिड टेररिस्ट एक्चुअली होते क्या हैं? हाइब्रिड टेररिस्ट kashmir के लोकल यंग लड़के होते हैं जिन पर किसी भी तरह की कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में शामिल होने का कोई रिकॉर्ड नहीं होता। फिर उन लोकल लड़कों का pakistan इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई द्वारा ब्रेन वॉश किया जाता है ताकि उनका इस्तेमाल टारगेट किलिंग में किया जा सके। और ये लोग अक्सर वो लोग होते हैं जो या तो बेरोजगार गरीब होते हैं या उनमें नशे की लत होती है, क्योंकि ऐसे लोगों द्वारा पैसों या नशे के लालच से कुछ भी काम करवाया जा सकता है। और जब से भारत की तरफ से बॉर्डर पर घुसपैठ करने की कोशिश को रोका गया है, तभी से ही हाइब्रिड टेररिस्ट अटैक में भी बढ़ोतरी देखी गई है। एक्चुअली हाइब्रिड टेररिस्ट एक terrorist organisation the resistance front के साथ मिलकर काम करते हैं और terrorist organisation the resistance front lashkar e taiba के अंडर काम करता है। The resistance front मतलब टीआरएफ में ही जम्मू एंड kashmir के यंग लड़कों को रिक्रूट किया जाता है ताकि उन्हें हमले के लिए तैयार किया जा सके। आतंकवादी संगठन के मास्टरमाइंड द्वारा इन हाइब्रिड टेररिस्ट को एक सिंपल टेक्निक बताई जाती है जिसमें लोकल हिंदुओं को मारने के लिए पिस्टल का इस्तेमाल करना और भाग जाना होता है और फिर से kashmir के लोगों के बीच रहना शुरू कर देना है। ऐसी कंडीशन में सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए भी इस तरह के टेररिस्ट को ढूंढ पाना भी मुश्किल हो जाता है। इस तरह के हाइब्रिड टेररिस्ट या कहें kashmir के यंग लड़कों को ऑनलाइन रिक्रूट किया जाता है और हमले की ऑनलाइन ही ट्रेनिंग भी दी जाती है और इस छोटी सी ट्रेनिंग के बाद ही इन्हें इनोसेंट हिंदुओं को मारने के लिए भेज दिया जाता है। जहां पहले चार से पांच टेररिस्ट हमले के लिए भेजे जाते थे, वहीं अब इस तरह के अटैक के लिए सिर्फ एक या दो लड़कों को भेजा जाता है ताकि भागने में आसानी हो और पकड़े भी ना जाएं। भारतीय एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है कि यासीन मलिक को उम्र कैद सुनाए जाने के बाद टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डरे हुए हैं और इसीलिए उन्होंने टारगेट किलिंग को kashmir में और भी ज़्यादा तेज करवा दिया है ताकि वहां पर हिंदुओं के लिए डर का माहौल बनाया जा सके। हिंदुओं पर अटैक करने के लिए अब ये टेररिस्ट बड़ी-बड़ी गन्स का इस्तेमाल ना करके बस पिस्टल का इस्तेमाल करते हैं और ये पिस्टल्स ड्रोन के द्वारा बॉर्डर पर भेजी जाती है और वहीं से ही ये गन्स लोकल टेररिस्ट के पास पहुंचाई जाती है। पुलिस को ये पूरा विश्वास है कि ये पिस्टल्स pakistan द्वारा ही जम्मू और पंजाब बॉर्डर पर ड्रोन से ड्रॉप की जाती है।
जहां से उन्हें kashmir वैली में पहुंचाया जाता है। मई 2022 मतलब पिछले ही महीने श्रीनगर पुलिस ने दो हाइब्रिड टेररिस्ट साजिद गुल और सैफुल्ला साजिद को अरेस्ट किया। ये दोनों ही टेररिस्ट lashkar e taiba की local branch the resistance front के आतंकवादी थे। पुलिस ने इनके पास से काफी सारे हथियारों को जब्त किया। ये दोनों आतंकवादी इन हथियारों को उन लोगों को देने वाले थे जो kashmir के श्रीनगर में हिंदुओं को मारने की प्लानिंग कर रहे थे। इनके पास से 15 पिस्टल्स, 30 मैगजीन्स, 300 राउंड बुलेट्स और साइलेंसर भी पुलिस ने जब्त किए। पुलिस ने जो पिस्टल्स इन आतंकवादियों के पास से जब्त की थी वो एक्चुअली यूएस मेड पिस्टल्स थी और इसी साल जनवरी में भी हथियारों के दो और कंसाइनमेंट्स साइलेंसर के साथ पकड़े गए थे। पुलिस के अनुसार इस साल के पहले चार महीने में सौ से भी ज्यादा पिस्टल्स kashmir में पकड़ी जा चुकी हैं। छोटी पिस्टल्स का साइलेंसर के साथ पकड़ा जाना ये साबित करता है कि इन्हें हिंदुओं के टारगेट किलिंग के लिए ही इस्तेमाल किया जाना था। रिपोर्ट्स के अनुसार मई 2022 में Kashmiri Pandit राहुल भट्ट, जो कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी थे, उन्हें भी इसी तरह के वेपन से मारा गया था। श्रीनगर और जम्मू एंड kashmir के दूसरे हिस्सों में इस तरह की पिस्टल्स पिछले कुछ महीनों में तेजी से बढ़ी हैं। हालांकि पुलिस ये भी बार-बार कह रही है कि ए के फोर्टी सेवन राइफल्स अभी भी रूरल एरियाज में हमले के लिए इस्तेमाल की जा सकती हैं। इस टारगेट किलिंग में pakistan का क्या मोटिव है? इंटेलिजेंस एजेंसी के अनुसार सिर्फ कश्मीरी पंडितों को टारगेट कर मारना pakistan का एक नया प्लान है ताकि kashmir में अशांति फैलाई जा सके। ऐसा भी माना जा रहा है कि जब से kashmir से आर्टिकल 370 को हटाया गया और कश्मीरी पंडितों को फिर से kashmir में सेटल करने का प्लान किया गया, तभी से ही टारगेट किलिंग के केसेस बढ़े हैं। टेररिस्ट सिर्फ उन लोगों को टारगेट बना रहे हैं जिन्हें आसानी से टारगेट किया जा सकता है, जैसे Kashmiri Pandit, बाहर से काम करने आए मजदूर और लोकल हिंदू जो सरकार के लिए काम कर रहे हैं। यहाँ तक कि लोकल मुस्लिम्स को भी टारगेट किया जा रहा है जो भारत सरकार या पुलिस के किसी भी पद पर काम करता है। इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज का इस बारे में कहना है कि आईएसआई kashmir में रहने वाले लोगों के बीच ये प्रचार करने में लगा है कि आर्टिकल 370 के हटाए जाने के बाद अब kashmir में बाहर से काम करने वाले मजदूर आएंगे जो कश्मीरी लोगों की नौकरी और जमीन दोनों छीन लेंगे। एक्चुअली इस झूठे प्रचार से pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई kashmir में pakistan का समर्थन करने वाले आतंकवादी संगठनों के लिए वहां के लोगों द्वारा समर्थन हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है कि इस तरह के हमले और कश्मीरी पंडितों को टारगेट कर मारने से आतंकवादी संगठन kashmir में अपनी प्रेजेंस को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आर्टिकल 370 के हटाए जाने के बाद इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज ने टेररिस्ट के अगेंस्ट एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लिया, जिससे ये टेररिस्ट काफी कमजोर हो चुके थे। जिसके बाद अब इन डेस्परेट आतंकवादियों ने kashmir को लेकर अपनी रणनीति बदल ली और अब ये जाहिल लोग kashmir के लोकल लोगों को अपना निशाना बना रहे हैं, जैसे Kashmiri Pandit, off duty policeman, government employees, politicians और महिलाएं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने 2014 के अपनी मैनिफेस्टो में कश्मीरी पंडितों को फिर से पूरा सम्मान के साथ kashmir में सेटल करने का वादा किया था, जिसके बाद सरकार ने काफी ऐसे काम भी किए जिससे जम्मू एंड kashmir को डेवलप किया जा सके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली kashmir में हालात फिर से नाजुक हो चुके हैं और शायद सरकार जल्दी ही कुछ बड़ा एक्शन इन टेररिस्ट एक्टिविटीज के अगेंस्ट ले भी सकती है।
क्योंकि भारत सरकार के लिए kashmir हमेशा से ही एक चैलेंज बना हुआ है। अब देखते हैं कि मोदी गवर्नमेंट kashmir के साथ और कश्मीरी पंडितों के साथ कैसे डील करती है। इस टॉपिक से रिलेटेड और वीडियोस के लिए please subscribe to this channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।